हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपकी अपने Sarkari Naukri Exam YouTube channel में। दोस्तों, Indian Coast Guard एक पैरामिलिट्री फोर्स है जो कि रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करती है और जिसका काम होता है समुद्र में रहकर देश की रक्षा करना, समुद्र तट की देखभाल करना और सुरक्षा करना। दोस्तों, Indian Coast Guard में बहुत सी पोस्ट पर हर साल वैकेंसीज निकलती रहती है, जिसमें से एक पोस्ट है Cook और steward की। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि Cook और steward की पोस्ट पर जिन कैंडिडेट की भर्ती होती है उन्हें क्या काम करना पड़ता है, कौन सा कार्य उन्हें दिया जाता है। तो दोस्तों, अगर आप Indian Coast Guard में Cook और steward की पोस्ट के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो पहले उसकी Work Profile को जान लीजिए कि आप वो कार्य कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। वैसे तो दोस्तों, Indian Coast Guard में भर्ती होना एक बहुत बड़ी बात है। इसकी में सैलरी भी आपको अच्छी मिलती है, बाईस हज़ार रुपये के लगभग आपको सैलरी मिलती है। इसके साथ ही आपको अन्य भत्ते भी दिए जाते हैं और अदर जो बेनिफिट होते हैं, लाभ होते हैं, वो भी आपको मिलते हैं और धीरे-धीरे आपका प्रमोशन भी होता रहता है और आपकी सैलरी भी बढ़ती रहती है। लेकिन दोस्तों, आपकी जो सबसे शुरू में आपकी भर्ती होगी वो Cook और steward की पोस्ट पर होगी। उसमें जो भी कार्य दिया जाएगा आपको, उसके बारे में आपको जानना बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों, मेरे साथ बने रहिए और पूरी वीडियो को देखते रहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं Indian Coast Guard में जो Cook की पोस्ट पर वैकेंसी निकलती है उसके बारे में। तो Cook का सीधा सा मतलब होता है खाना बनाने वाला। तो दोस्तों, इसमें आपको समुद्र में एक जहाज पर रहना है और उस जहाज पर जितने भी अदर मेंबर्स होंगे उन सभी के लिए आपको खाना बनाना है। आपको डेली एक मेनू दिया जाएगा, उसके हिसाब से आपको उसमें खाना बनाना होगा। इसमें आपको दोनों वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन, शाकाहारी और मांसाहारी दोनों तरह का खाना बनाना होगा। और अगर ड्यूटी टाइम में आपका समय बच जाता है तो उसमें आपको जहाज पर अदर जो काम होते हैं वो भी आपको करने पड़ेंगे। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं जो steward की पोस्ट पर वैकेंसी निकलती है उसके बारे में। तो इसमें steward का जो कार्य होगा वो वेटर की तरह होगा। आपको जो जहाज पर दूसरे मेंबर हैं उनके लिए खाना परोसना होगा, साफ सफाई का, रख रखाव का काम आपको करना होगा। इसी के साथ ही स्टोर हैंडलिंग और खाने का जो मेन्यू तैयार होता है वो भी steward को ही तैयार करना पड़ता है। और दोस्तों, इसके अलावा भी जहाज पर अदर काम भी करने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं आपको Cook और steward की पोस्ट पर जो भर्ती होती है उसमें जो कार्य करना पड़ता है वो आपकी समझ में आ गया होगा। और अगर इससे रिलेटेड कोई आपके दिमाग में कोई मन में प्रश्न है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों, ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, जिससे उन्हें भी पता चल सके कि Cook और steward का आखिर काम क्या होता है, उन्हें क्या कार्य करना पड़ता है। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि हम जो भी वीडियो डालेंगे उसकी अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे।